ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं chapter web application. Web application में आपको आठ टॉपिक के बारे में पढ़ना है। फर्स्ट टॉपिक है using the accessibility options in the computer. Second है डिस्क्राइबिंग नेटवर्किंग फंडामेंटल्स। थर्ड है in in intense messaging and chat with the help of Gtalk. Fourth है using Gmail and Yahoo Messenger. Five है क्रिएटिंग एंड पब्लिशिंग ब्लॉग्स। सिक्स है क्रिएटिंग ऑफलाइन ब्लॉग्स। सेवन है डूइंग ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस। और एट है describing concerns on the internet security. इन आठों टॉपिक के बारे में आप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन का पार्ट देखते हैं। इंट्रोडक्शन में दिया है it is needless to say now that computer has made our life change almost 180 degree within a very short span of time. तो हम इस बात से इनकार नहीं कर सकते computer ने हमारे लाइफ को चेंज कर दिया लगभग 180 डिग्री पर, ठीक है, और वो भी very short span of time, मतलब बहुत कम समय में। Charles Babbage design the first mechanical computer initiating the computer revolution during early nineteenth century. तो सबको पता है चार्ल्स बेबेज ने फर्स्ट मैकेनिकल computer बनाया था, जो कि अर्ली नाइनटीन सेंचुरी के अर्ली में ही बनाए थे, जो कि एक computer का रिवोल्यूशन था। यही से computer के नींव रखी गई थी। Computer developed by Babbage was really use around fifty ton. लेकिन जो मशीन चार्ल्स बेबेज ने बनाया था मैकेनिकल computer, वो बहुत बड़ा था और लगभग पचास फिफ्टी टन का था। फिफ्टी टन यानी कि एक टन अगर आप करेंगे तो हंड्रेड किलो होता है। अगर फिफ्टी इंटू हंड्रेड करेंगे तो फाइव थाउजेंड के जी यानी कि पाँच हज़ार किलो का एक मशीन उन्होंने बनाया था, जो कि मैकेनिकल computer था। तो आप सोच सकते हैं कि ये कितना बड़ा था। However the modern computer fit into your palm only. इसके बावजूद आज का जो मॉडर्न computer है वो केवल आपके हाथ में भी आ सकता है, ठीक है। तो स्मार्टफोन जो है वो आपके computer का ही एक छोटा वर्जन है। The internet has made bigger paradigm shift.
उसके बाद जब computer बदलते गए, उसके नेक्स्ट जनरेशन आते गए तो computer छोटा होता गया। उसके बाद आया इंटरनेट। तो इंटरनेट ने एक बहुत बड़ा रूपांतर किया computer के जगत में, ठीक है। पैराडाइम शिफ्ट का मतलब रूपांतर होता है। रूपांतर मतलब आप समझ सकते हैं, जैसे कि सबसे पहले अगर कोई बेबी जन्म लेता है तो वो उसका बचपन आता है, फिर वो आ, बड़ा होता है तो लड़का बनता है, फिर वो बड़ा होता है तो उसको किशोर कहा जाता है, ठीक है, जिसको एडल्ट बोलते, फिर एडल्ट आता है, फिर आपका ओल्ड एज आता है। इसी तरह इंटरनेट ने क्या किया था, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में computer को शिफ्ट किया था। It has give birth to gigantic array of computer connect each other more previously computer device including mobile phones and other small footprint device to, cat, uh, to cater information seamlessly on the demand. तो इंटरनेट की वजह से computer में एक बहुत बड़ा रूपांतर हुआ था, बहुत बड़ा चेंज हुआ था। इंटरनेट के आने के बाद लोग एक दूसरे से कनेक्ट होने लगे थे, ठीक है, और बहुत ज़्यादा कंप्यूटिंग डिवाइस पर डिपेंडेंट होने लगे, जिसमें आपका मोबाइल फ़ोन्स आता है या स्मॉल फुटप्रिंट डिवाइसेज आते हैं। ये सारी जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेज आने लगी, कंप्यूटिंग डिवाइसेज आने लगी, ये क्या करने लगा, ये हमारे जो आ, हमारी जो नीड थी, जो हमारी ज़रूरतें थी, जो इन्फॉर्मेशन की ज़रूरतें थी, वो डिमांड को वो पूरा करने लगा। जो हमारी मूल चीज़ें होती है वो पूरा करने लगा, ठीक है। तो कैसे पूरा करने लगा, तो पहले हम लोग अगर हमको किसी का हालचाल लेना होता था, किसी की इन्फॉर्मेशन, किसी भी प्रकार की इन्फॉर्मेशन लेनी होती थी तो बहुत मुश्किल होता था। या तो हम अखबारों से ले पाते थे, या फिर अगर हमको किसी अपने फ्रेंड्स का या फिर अपने परिवार का जो दूर रहता है उसका इन्फॉर्मेशन लेना होता था तो हम लेटर लिखते थे, पोस्ट ऑफिस में जाकर लेटर को सेंड करते थे। वो लेटर को पहुंचने में सात से आठ दिन, अगर डिस्टेंस ज़्यादा है तो वो एक महीना भी लग सकता था, ठीक है। लेकिन आज जब इंटरनेट आ गया, कंप्यूटिंग डिवाइसेज आ गई, तो उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, घर में बैठे बैठे भले ही आपका फ्रेंड या फैमिली मेम्बर विदेश में भी रह रहा हो तो आप वह इजीली अपने यहाँ से ही बात कर सकते हैं, उसका हालचाल ले सकते हैं। न्यूज़ की बात करें तो आप, आप इंटरनेट पर भी न्यूज़पेपर आसानी से पढ़ सकते हैं, ठीक है। इंटरनेट का और भी माध्यम चेंज, इंटरनेट ने और भी चीज़ों को चेंज किया है।
Nowadays we have totally stop writing letter and go to the post office, go for shopping, visiting friends, relative. तो इसके अलावा ये कह रहा कि हमने तो पोस्ट ऑफिस जाना बंद कर दिया, यानी लेटर लिखना बंद कर दिया। अब हमको लेटर लिखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, हम डायरेक्ट फ़ोन से बात कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा गो फॉर शॉपिंग, जो हम लोग जनरली कुछ चीज़ें खरीदने के लिए बाहर जाते थे, वो भी उसमें भी बहुत गिरावट आई है। लोग आजकल ऑनलाइन ही परचेज करने लगे हैं, ऑनलाइन शॉपिंग करने लगे हैं। विजिटिंग फ्रेंड्स, फ़ोन आने के बाद, टेलीफोन आने के बाद हम लोग ने दोस्तों के यहाँ या फैमिली मेम्बर के यहाँ जाना भी बहुत बंद कर दिया। अगर किसी का हाल चाल लेना है तो हम घर पर ही ले लेते हैं, क्या कहीं, कहीं दूर जाना है, क्या पैसा खर्च करना है, उतना दिन टाइम वेस्ट करना है। तो ये सब भी चीज़ें हुई हैं, ये सब चीज़ें भी चेंज हुई हैं। Because of email, e-commerce and chat application in our computer, a small computer, we can communicate with the world from our house. तो ईमेल, ई कॉमर्स और चैट एप्लीकेशन के द्वारा हम अपने छोटे से computer से ही एक दूसरे से, किसी से भी कम्युनिकेट, कम्युनिकेट कर सकते हैं अपने घर में ही बैठे हुए। Entire credit goes to web application which run with help of internet. इस सारी चीज़ों का श्रेय किसको जाता है? वेब एप्लीकेशन को जाता है, जो कि इंटरनेट के माध्यम से चलते हैं। This chapter will help you learn about the some important web application that are useful to us as the first step. Let's learn about accessibility option. तो इस चैप्टर में हम कुछ इंपॉर्टेंट वेब एप्लीकेशन के बारे में पढ़ेंगे जो कि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें सबसे पहले आता है Accessibility ऑप्शन। ठीक है, तो Accessibility ऑप्शन क्या है, चलिए देखते हैं। Topic one, working with accessibility options. Accessibility refers to the service that help people with disability in performing their tasks without difficulties. तो Accessibility एक सर्विस है। किस प्रकार की सर्विस है? ये वैसे लोगों की हेल्प करता है जो डिसेबिलिटी हो, उसमें मतलब किसी प्रकार का अपंगता हो, वो सही से देख नहीं पाता हो, उसका हाथ सही से काम नहीं कर पाता है, ठीक है, सही से सुन नहीं पाता है, सही से बोल नहीं पाता है, ऐसे प्रकार के लोगों के लिए ये Accessibility ऑप्शन सर्विस बनाई गई है computer में, ताकि वो बिना किसी डिफ़िकल्टी के भी computer को चला सके और चीज़ों को समझ सके।
Like computer accessibility aim to ease the computing process for the people with different type of impairment. तो computer Accessibility आपके इसी चीज़ को एम करता है कि अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसमें किसी प्रकार की डिसेबिलिटी है, किसी प्रकार की खराबी है, तो वो बिना किसी डिफ़िकल्टी के computer को एक्सेस कर पाए। This help disabled people to use a computer without any problem. Let's look at the some disability that people have which might make it difficult for them as uh, are a computer. तो इसी तरह हम देखेंगे कुछ डिफ़िकल्ट लोगों के बारे में जो जो प्रॉब्लम फेस कर सकते हैं computer चलाने के दौरान। तो वैसे कौन-कौन से लोग हो सकते हैं? फर्स्ट है आपका cognitive impairment and learning challenge. Cognitive impairment का मतलब होता है संज्ञानात्मक। तो संज्ञानात्मक से हम क्या समझते हैं? मानसिक प्रक्रिया। जो काम हम मानसिक प्रक्रिया के द्वारा करते हैं उसको बोला जाता है कॉग्निटिव। जैसे कि अगर हम कोई चीज़ याद पढ़ते हैं तो उसको याद करने के लिए हमको मानसिक प्रक्रिया करनी पड़ती है। कोई समस्या को समाधान करना होता है तब उसमें मानसिक प्रक्रिया लगती है, ठीक है। कोई निर्णय लेना होता है, यानी जो भी हमारी मस्तिष्क से रिलेटेड चीज़ें हम मस्तिष्क का इस्तेमाल करके कोई चीज़ें करते हैं उसको बोला जाता है कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट या फिर लर्निंग चैलेंज, जिसको चीज़ों को समझने में थोड़ा समय लगता है या फिर कोई चीज़ों को याद ज़्यादा समय तक नहीं कर पाता है, ऐसे लोगों के लिए। सेकेंड है विजुअल इम्पेयरमेंट। विजुअल इम्पेयरमेंट का मतलब वो मतलब उसको आई साइट में कोई प्रॉब्लम है, वो सही से देख नहीं पाता है, ठीक है, कलर ब्लाइंडनेस है, ऐसे लोग के लिए। थर्ड है हियरिंग डिसेबिलिटी, यानी कि सुनने में प्रॉब्लम है। फोर्थ है मोटर एंड डेस्टेरिटी इम्पेयरमेंट। तो मोटर एंड डेस्टेरिटी इम्पेयरमेंट का मतलब क्या है? डेस्टेरिटी का मतलब होता है आपका कौशल, और मोटर का मतलब यहाँ पर अगर हम वो, वो काम जो हम हाथ उंगलियों की मदद से करते हैं, वो सारे काम जो हाथ और उंगलियों के द्वारा किए जाते हैं वो आते हैं आपके मोटर स्किल में, ठीक है। तो हम मांसपेशियों का यूज करते हुए हम क्या करते हैं, उंगलियों को चलाते हैं, अपने हाथ को चलाते हैं। तो वो सारे काम जो हम छोटे-छोटे काम जो हम अपने उंगलियों को पकड़ कर उंगलियों से करते हैं या फिर हाथ को मुट्ठी को बंद करके करते हैं। ये सारी चीज़ें आपकी मोटर स्किल में आती है। जैसे कि इसमें क्या होगा, लिखना, लिखते हम कैसे हैं तो उंगलियों से लिखते हैं, उंगलियों से पेन को पकड़ कर लिखते हैं। दौड़ते कैसे हैं तो पैर की मदद से दौड़ते हैं। पैर में अगर उंगलियां नहीं रहेगी तो हम सही से दौड़ नहीं पाएंगे, ठीक है। अंगूठे की मदद से, ठीक है, अंगूठे से मदद से करने वाले काम, अगर अंगूठा हमारा नहीं रहेगा तो हम कोई भी चीज़ को पकड़ने में हमको बहुत डिफ़िकल्टी होगी। तो ये सारी चीज़ें आपकी मोटर स्किल इम्पेयरमेंट में आती है। जनरल Accessibility रिसोर्स, यानी कि जनरल अगर कोई किसी और भी प्रकार की परेशानी है तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये पांचों चीज़, पांचों अगर आपकी डिसेबिलिटी होती है किसी व्यक्ति में तो वो कैसे computer को आसानी से यूज कर सकता है, यही हम लोग पढ़ने वाले हैं Accessibility ऑप्शन में। तो चलिए देखते हैं कि Accessibility ऑप्शन को हम कहाँ से देख पर सकते हैं। तो हमको करना होगा स्टार्ट बटन में जाना होगा, कंट्रोल पैनल में जाना होगा और ईज टू एक्सेस सेंटर में जाना होगा, ठीक है। तो यहाँ से आप देख भी सकते हैं, ये है option easy to access centre. तो हम जाकर देखते हैं कि क्या ऐसा होता है। हम स्टार्ट और कंट्रोल पैनल में जाते हैं तो ईज टू एक्सेस सेंटर हमको मिलता है। तो हम करते हैं स्टार्ट बटन पे क्लिक और उसके बाद जाएंगे कंट्रोल पैनल, ओके। तो स्टार्ट बटन में मेरा कंट्रोल पैनल नहीं आ रहा है, ये विंडो टेन है, ये विंडो सेवन के लिए दिया गया है। तो मैं सिंपली यहाँ पर सर्च कर लूँगा कंट्रोल पैनल, देखिए ऊपर ही आ गया। कंट्रोल पैनल पर क्लिक करते हैं, ओपन करते हैं इसको। चलिए ये देखिए, ये आ गया आपका ईज टू एक्सेस, ठीक है। आपको इसमें ध्यान देना होगा, जब आप कंट्रोल पैनल खोलते हैं तो व्यू बाय में आपको कुछ कैटेगरी दिखाई देती है। इसमें दो कैटेगरी होता है, तीन होता है कैटेगरी, लार्ज आइकॉन और स्मॉल आइकॉन। अगर लार्ज आइकॉन करेंगे तो आपका ये चेंज हो जाएगा और यहाँ पर आएगा ईज टू एक्सेस सेंटर, ठीक है। अगर यही आप स्मॉल आइकॉन करते हैं तो आपका यहाँ आएगा ईज टू एक्सेस सेंटर, ठीक है। तो हम कैटेगरी पर ही रखने देते हैं और जाते हैं ईज टू एक्सेस सेंटर के अंदर। चलिए ये है हमारा ईज टू एक्सेस सेंटर। इस तरह हम easy to access access centre में जा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा क्या कर रहा है, ये तो हो गया लॉन्च करने का तरीका, यानी कि कैसे हम ईजी टू एक्सेस सेंटर में पहुंच सकते हैं।
The easy to access window give you various option that are available for accessibility features. तो easy to access center में बहुत सारे आपके ऐसे ऑप्शन हैं जो कि Accessibility फीचर आपको प्रोवाइड करता है, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट चलिए देखते हैं हम लोग कि इसके अंदर क्या-क्या फीचर आता है। तो ये हम लोग विंडो खोल के पहले देख चुके हैं कि ऐसा ही हमारा विंडो आता है। Under the ease of access center option there is an option called lest window suggest setting. तो ईज टू एक्सेस सेंटर के अंदर एक ऑप्शन आता है जिसका नाम है लेस विंडो सजेस्ट सेटिंग्स, ठीक है। This will give you an easy way to change the setting of your mouse, keyboard, contrast, color setting, etcetera. तो ये आपको कौन सी सेटिंग, आपको कुछ सेटिंग चेंज करने का ऑप्शन देता है जिसमें आपके माउस की सेटिंग चेंज कर सकते हैं, कीबोर्ड की सेटिंग चेंज कर सकते हैं, ठीक है। कॉन्ट्रास्ट यानी कि कलर चेंज कर सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट मतलब लाइट चेंज कर सकते हैं। On clicking this option you can choose the type of impairment and the respective alternative option offered by Windows 7. तो इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हम जिस प्रकार के डिसेबिलिटी है, इम्पेयरमेंट है, उसके अनुसार हम उस ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। चलिए देखते हैं ease to S less window suggestion setting के बारे में। तो हम ईज टू एक्सेस सेंटर में चले जाते हैं। यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन है लेस्ट विंडो सजेस्ट सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे, इसको ओपन करेंगे। चलिए यहाँ पर हमको ये मिल रहा है, यहाँ पर दे रहा है get recommendation to make your computer easier to use. Answer the following question to get recommendation for setting that you can make your computer easier, see here and use. यानी कि आपको चूज करना है इन ऑप्शन में से कि आप किस प्रकार का डिजेबिलिटी है, आपको किस प्रकार की परेशानी आ रही है देखने में, सुनने में या फिर हाथ को चलाने में या यूज करने में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कुछ ऑप्शन दे रहा है, select all statement that apply to you, यानी कि आपको किस प्रकार की डिजेबिलिटी है उसके हिसाब से आप ऑप्शन को चूज करिए।
इसमें वन ऑफ फाइव है आई साइट के लिए, ठीक है। तो image and text on TV are difficult to see, difficult to see even when I am wearing glasses, यानी कि मुझे टीवी देखने में डिफ़िकल्ट होता है, टीवी पर जो टेक्स्ट होते हैं या इमेज होती है वो मैं सही से देख नहीं पाता हूँ, जबकि मैं ग्लासेस पहना हूँ फिर भी। Lighting condition make it difficult to see image on my computer, यानी कि जो लाइटिंग कंडीशन है वो मैं सही से नहीं देख पाता हूँ, ठीक है। I am blind, मैं पूरी तरह से ब्लाइंड हूँ। I have another type of vision impairment even if glasses correct it. तो मुझे दूसरी प्रकार की विजन इम्पेयरमेंट है, यानी कि मैं सही से देख नहीं पाता हूँ, या बहुत से लोगों को सही से देख पाते हैं लेकिन कलर ब्लाइंडनेस भी होता है, यानी कि कुछ वो कलर को नहीं देख पाते, ठीक है। तो उसके लिए ये ऑप्शन है। तो जो हमारा जैसा हम इम्पेयरमेंट रहेगा उसके अनुसार हम ऑप्शन को चूज कर लेंगे और चूज करने के बाद क्या करेंगे, नेक्स्ट कर देंगे, ठीक है। तो वो हमारा अप्लाई हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। देखिए ये सेम विंडो हमने अभी देखा। चलिए यहाँ पर कह रहा है clicking the use of use ease of access center option this window appear. तो ये ईज ऑफ एक्सेस सेंटर पर क्लिक करते हैं तो ये ऑप्शन हमको भी मिलेगा। तो ये क्या ऑप्शन है, चलिए हम फिर से विंडो में जाते हैं कंट्रोल पैनल की सेटिंग में और देखते हैं। बैक आ जाते हैं और ईज टू एक्सेस में दोबारा क्लिक करते हैं।
Always scan this section.
तो चलिए देखिए ये सारे ऑप्शन आ गए। Start magnifiers, start on screen keyboard, start narrator, setup high contrast, ये सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे। Ease to access, ease to access के बाद ईज टू एक्सेस सेंटर पर क्लिक,
Start magnifier.
ठीक है।
Start narrator.
तो इसमें कहा रहा है this window list down four common use.
Start on screen keyboard.
इसमें सबसे पहले चार ऑप्शन दिए गए थे जो मैंने Panel में स्टार्ट मैग्नीफायर, तो ये
Set up high contrast. Start magnifier.
open a magnifier that help you larger font.
Start narrator.
तो इसकी सहायता से आप क्या कर सकते हैं,
Start on screen keyboard.
Computer screen पर टेक्स्ट लिखा है, यानी लिखी हुई चीज़ों को बड़ा बड़ा कर कर देख सकते हैं।
Set up high contrast.
सेकेंड है start narrator.
Start magnifier.
Window, this open a Microsoft Narrator which will read aloud the text on the screen.
Start narrator.
यानी कि ये क्या करेगा, अगर आपको देखने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप उस वर्ड,
Start on screen keyboard.
इस ऑप्शन को अगर हम स्टार्ट करते हैं तो ये क्या करेगा, ये वर्ड को पढ़ना शुरू कर देगा। ठीक है।
Set up high contrast.
Third है start on the screen keyboard. This open a keyboard on the screen.
Start magnifier.
पर क्लिक करते हैं तो हमारे स्क्रीन पर क्या आ जाएगा, एक वर्चुअल कीबोर्ड आ जाएगा। ठीक है, अगर किसी ये कीबोर्ड यूज नहीं कर पा रहा है तो वो ये वर्चुअल कीबोर्ड का यूज कर सकता है।
Start narrator.
Set up
Start on screen keyboard.
this open a window that has setting for colour and contrast adjustment of द्वारा हम क्या कर सकते हैं, अपने computer का लाइट को सेटिंग कर सकते हैं।
Set up high contrast.
ठीक है, तो ये चारों ऑप्शन हैं। चलिए देखिए, अगर मैं, हाँ, एक मिनट, इस पर स्टार्ट मैग्नीफायर पर क्लिक करता हूँ,
Start magnifier.
Wait करिए, और देखिए ये आ गया। मेरी चीज़ें क्या हो गई, 200% बड़ी हो गई। हम यहाँ से इसको बढ़ा और घटा भी सकते हैं। देख रहे हैं कितनी बड़ी बड़ी चीज़ें दिख रही है मुझे। अब हम इसको क्या करेंगे, कट देंगे, हमको ये नहीं चाहिए। मुझे किसी प्रकार की देखने में प्रॉब्लम नहीं है मुझे, और I hope आपको भी ऐसी प्रॉब्लम ना हो। सेकेंड है start on keyboard,
Start on screen keyboard.
click करेंगे। चलिए देखिए यहाँ पर आपका आ गया एक वर्चुअल कीबोर्ड आपका आ गया। अब यहाँ से आप माउस की सहायता से कीबोर्ड को चला सकते हैं। ठीक है, हम इसको भी कर देंगे क्रॉस कि मेरी उंगलियों में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है। Start narrator, start वो वर्ड को पढ़ना शुरू कर देगा।
Start narrator.
ठीक है, तो अभी मैंने कुछ लिखा नहीं है।
Starting narrator. Narrator dialog, OK, button, Alt plus O, heads up.
Head up narrator keyboard change, यहाँ पे एक आपको डायलॉग बॉक्स दिखाएगा और इसमें कुछ ऑप्शन दिखा रहे हैं।
Narrator keyboard changes. We've updated the narrator keyboard layout so it more closely matches the experience you may have had with other screen readers.
View update the narrator keyboard layout so it more closely matches the experience you may have had with other screen reader.
If you want narrator to tell you what commands are associated with the keys you're pressing, you can turn on input learning by pressing caps lock plus 1.
If you want to narrate to tell you what command are associated with the key you are pressing, you can turn on the learning by press caps lock plus 1.
To turn it off, press caps lock plus 1 twice. To learn more, press Ctrl plus Windows logo key and N to open your narrator settings and access the online user guide.
Turn it off, press caps lock plus 1 twice. इसमें बोल रहा है कि अगर आप चाहते हैं कि कुछ कमांड आप प्रेस करें और वो पता चले कि आप क्या कमांड प्रेस कर रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ पर कह रहा है कि you can turn off inputting learning. Inputting learning यानी आप जो इनपुट कर रहे हैं वो सुनने के लिए आप क्या प्रेस कर सकते हैं, कैप्स लॉक प्लस वन, ठीक है। और उसको ऑफ करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, कैप्स लॉक दो बार आप प्रेस करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम एक ऑप्शन देखते हैं, ऐसा होता है कि नहीं। मैं क्या करता हूँ, मैं M S office को ओपन करता हूँ और उसमें कुछ चीज़ें लिखता हूँ
Task, start window, Cortana, search box, edit. Pin tiles, group.
और उसके बाद देखेंगे कि ये क्या पढ़कर हमको सुनाता है या फिर इसी तरह मुझे बेवकूफ़ बना रहा है, ठीक है। ये रहा मेरा माइक्रो office और इसमें हम जाएंगे वर्ड पर,
Cortana, search box, edit. Start, toggle start navigation menu items, 1 of 6, collapsed.
चला गया। फिर से हम ऊपर जाएंगे Scroll करते हुए और ये रहा मेरा Microsoft Office Word.
Cap M, M, pane.
Loading ले रहा, ओपन होने में थोड़ा समय लगेगा। चलिए ये मेरा ओपन हो गया। हम लिखते हैं
Document, cap T. A I S S space A space B Y.
is is Y, तो हम कैप्स लॉक और one
Input learning on. Caps 1. Toggle input learning, press again to turn caps lock, caps, equal 1, 1, equals 1, 1, toggle 1, input 1, toggle input learning, caps lock, narrator key 1, input learning 1, 1, input learning off, input learning on.
ठीक हो रहा है, caps lock plus one. ये अभी भी नहीं सुनाई दे रहा है।
Caps lock 1, toggle input learning, press caps lock 1, input learning off, input learning on, equals 1, toggle 1, input learning off, 1.
जैसे हम लोग देखते हैं ये क्या बोल, if you want to narrate to tell what command are associated with the key you are pressing, you can turn on input learning by pressing caps lock plus one, caps lock plus one.
Narrator dialog, okay, button, alt plus O, heads up. Narrator keyboard changes. We've updated the narrator keyboard layout so it more closely matches the experience you may have had with other screen readers. If you want narrator to tell you what commands are associated with the keys you're pressing, you can turn on input learning by pressing caps lock plus 1. To turn it off, press caps lock plus 1 twice. To learn more, press control plus Windows logo key and to open your narrator settings and access the online user guide.
To more option press control window logo plus N to open your narrator setting. अगर हम कंट्रोल विंडो और एन दबाते हैं तो Narrator setting हमारा आएगा, ठीक है।
N. N. Settings window.
ये हमारा नरेटर सेटिंग आ गया, ओपन हो रहा है। इसको देखते हैं इसमें क्या ऑप्शन हमारा दे रहा है।
Use narrator, turn on narrator, toggle switch, on.
Narrator option तो हमारा ऑन हो चुका है। Show narrator home when narrator start, show narrator home when narrator start, start narrator after sign in for me, start narrator before sign in for everyone. इसको बड़ा करके देखते हैं। Minimize narrator home on the screen tray, ठीक है। Press the window logo plus control enter to turn on. हम क्या करेंगे, window logo control plus enter दबाएंगे नरेटर को ऑन करने के लिए। चलिए
Narrator dialog, okay, button, alt plus O, heads up. Narrator keyboard changes. We've updated the narrator keyboard layout so it more closely matches the experience you may have.
on कर देते हैं, okay.
Document 1, Microsoft Word window, document 1, Microsoft Word document, pane.
और क्या ऑप्शन था हमारा?
एक बार फिर देखते हैं।
Settings window. Settings window. Use narrator. Turn on narrator. Toggle switch on.
Window control plus enter, window control plus enter, window control plus enter, window control
Document 1. Microsoft Word window. Document 1. Microsoft Word document. Pane. Ribbon tabs. Home tab item. Selected. Alt. H.
okay.
Narrator. One running window is requesting attention.
मेरा नेट तो ओपन हो जा रहा है, लेकिन ये कह रहा है कि आप बहरे नहीं हैं, इसलिए ये ऑप्शन आपके लिए नहीं, ठीक है।
Exiting narrator.
चलिए नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर हम चलते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा सेटअप हाई कॉन्ट्रास्ट, ठीक है। हाई कॉन्ट्रास्ट पर अगर हम क्लिक करेंगे तो ये हमारा ऑप्शन आपको मिलेगा। ना, हाई कॉन्ट्रास्ट पर हम क्लिक क्लिक करते हैं तो ये ऑप्शन हमको मिलेगा। इसमें कह रहा है कि हाई कॉन्ट्रास्ट टर्न ऑन और off high contrast when left alt plus left shift plus printer screen, print screen, ठीक है। तो प्रिंट स्क्रीन बटन भी आपके computer पर होता है, वो मैं वर्चुअल कीबोर्ड से आपको दिखा देता हूँ। तो ये कह रहा है कि लेफ्ट वाला, लेफ्ट के साइड का आपको अल्ट, लेफ्ट का शिफ्ट और प्रिंट स्क्रीन बटन ऑन करना है, किसके लिए, तो हाई कॉन्ट्रास्ट के लिए, ठीक है। When using keyboard shortcut to turn ease of setting on, इस पर कुछ ऑप्शन दिया गया है, display of warning message when turning a setting on. तो हम मैं, मेरा यह टिक पर है, टिक इसलिए है कि अगर कोई चेंजेज होगा तो हमको एक डायलॉग बॉक्स आएगा और वो बताएगा कि आपकी सेटिंग चेंज की जा रही है। Make a sound when turning a setting on और ऑफ, तो जब भी सेटिंग मेरी ऑन होती है तो computer क्या करता है, आवाज़ निकालती है, जिससे पता चलता है कि सेटिंग चेंज हो गई, ठीक है। तो इसमें कुछ ऑप्शन है, इस यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, विंडो जो हमारा स्क्रीन है उसके लाइट को ज़्यादा या कम कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक और ऑप्शन है set the thickness of the blinking cursor, जो हम आप लिखते हैं तो देखे होंगे एक कर्सर ब्लिंक करता है और जहाँ टाइप करते हैं तो वो कर्सर बढ़ता रहता है। तो यहाँ से हम उस कर्सर के थिकनेस को भी बढ़ा सकते हैं अगर हमको कर्सर सही से नहीं दिख रहा है, ठीक है। हम यही से मैग्नीफायर को भी ऑन कर सकते हैं, नरेटर को भी ऑन कर सकते हैं, ऑडियो डिस्क्रिप्शन भी ऑन कर सकते हैं, ओके। चलिए तो मैं एक बार दिखा देता हूँ कि प्रिंट स्क्रीन बटन आपका कहाँ होता है, वर्चुअल कीबोर्ड को ओपन करके, ठीक है। हम बैक जाएंगे और ये मैं ऑन करता हूँ और देखिए प्रिंट स्क्रीन इंसर्ट बटन आपको दिख रहा है, ठीक है। इसमें प्रिंट स्क्रीन नहीं लिख रहा है, लेकिन आप फिजिकल कीबोर्ड पर देखेंगे तो इंसर्ट बटन के नीचे ही आपका लिखा रहता है प्रिंट स्क्रीन बटन, ठीक है। या फिर आप इसके ऊपर भी एक यहाँ पर ऑप्शन होते हैं प्रिंट स्क्रीन बटन का, किसी कीबोर्ड पर इसी में दिया रहता है, किसी कीबोर्ड पर सबसे ऊपर यहाँ पर प्रिंट स्क्रीन का ऑप्शन आता है, ठीक है।
चलिए तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अपने बुक पर चलते हैं। हम इसको करते हैं, मुझे किसी भी प्रकार की सहायता नहीं चाहिए अभी। ओके, ये अब आ रहा है, this twenty page document untag must be prepare for reading while the document is analyzed. Your assistive technology will not be able to interact with the applica-, this application. तो ये कह रहा है कि मैं इस इंटायर डॉक्यूमेंट को क्या करूँगा, रीड करूँगा। तो स्टार्ट रीडिंग करते हैं, देखते हैं क्या बोलता है। हाँ, फिर से गायब हो गया। चलिए हम लोग बुक पर ही चलते हैं। ओए वेट, अच्छा ये स्टेटस ले रहा है पढ़ने के लिए। ओके, फिर से ये गायब हो गया। उसके बाद आता है, हम बुक की चीज़ों को देखते हैं। ये अपना ऑप्शन सेटिंग होता रहेगा। The make the computer easier to use, make the computer easier to use. Using this option you can change the display setting such as high contrast. This help people with eyesight impairment. Using this option make you can change the size or color of the font. Also change background of the desktop to make viewer easier. To enable this option, click on the set high contrast option, then tick on the checkbox under the choose high contrast theme. ये मैंने पहले भी आपको दिखा दिया था। तो ये मेरा सेटिंग है। ये मैं जब इस पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आपके ये ऑप्शन आ रहा है, make computer easier to use, यही ऑप्शन आपका कह रहा है। और हाई कॉन्ट्रास्ट के अंदर हम क्या करेंगे, इसको टर्न ऑन करेंगे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर आ रहा है कि माउस कर्सर को आप क्या कर सकते हैं, बड़ा और छोटा कर सकते हैं। थोड़ा जो मैंने स्कैन किया है वो थोड़ा ब्लर दिख रहा है, ठीक है। तो इसमें हमें बता दे रहा हूँ इसमें क्या लिखा हुआ है। जो ऊपर मैंने लाइनिंग पढ़ी वही लाइनिंग सेम लाइनिंग है। तो फिर से हम ऑप्शन में जाकर देख लेते हैं कि ऐसा ऑप्शन कहाँ पर आ रहा है। ओके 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 ओके, यहाँ नीचे और भी ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, remove background image. Background image अगर आप है तो उसको रिमूव कर सकते हैं। Turn off all the necessary animation, अगर आपके विंडो पर नेसेस एनिमेशन है तो आप उसको टर्न ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। Adjust the colour of transparency of window border, window जो बॉर्डर आपका ये दिखता है साइड में, ये जो विंडो बॉर्डर है आप उसको क्या कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंट कर, कर सकते हैं। तो अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ, वेट अ मिनट, यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, ये देखिए ये ऑप्शन आ गया। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, हम बैकग्राउंड इमेज को हटा सकते हैं, लगा सकते हैं, बैकग्राउंड में कलर लगा सकते हैं, ठीक है। थीम को चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट जो लिखा हुआ है उसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये सारे ऑप्शन, ये सारे काम हम यहाँ से कर सकते हैं। देखिए अगर हम यहाँ से चेंज कर देंगे फ़ॉन्ट को तो ये ऐसा फ़ॉन्ट हमको दिखने लगेगा, ठीक है। थीम में अगर लगाएंगे तो ये सारे डिफ़ॉल्ट आपके ऑप्शन दिए गए फिगर, ये फिगर आपका विंडो के बैकग्राउंड में रन होगा। लॉक स्क्रीन में है, अगर आप अपने स्क्रीन को लॉक करना चाहते हैं तो आप लॉक कर सकते हैं। लॉक करेंगे यानी कि अब जब आप computer पर काम नहीं कर रहे होंगे तो आपकी एक तस्वीर दिखाई देगी। कलर चेंज, कलर चेंज करना चाहेंगे तो लाइट डार्क आप क्या करना चाहते हैं, your window mode कौन सा होगा, लाइट होगा, डार्क होगा, ठीक है। योर आपके ऐप्स तो देखते हैं यहाँ पर, इसमें ये ऐप्स आपका, इस ऐप्स का कलर कौन सा होगा, ठीक है। ट्रांसपेरेंटी, ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट रहेगा कि नहीं, ट्रांसपेरेंट का मतलब आप जानते हैं क्या होगा, ठीक है। उसके बाद चूज your और एसेंट कलर, एसेंट कलर हम क्या लेना चाहते हैं, तो मैंने ब्लू रखा है। अगर हम रेड करते हैं तो देखेंगे कि जो ऐप्स का जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। ये मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट, ये देखिए ये कैसा हो गया है, ये इसका कलर ऐप्स का जो छोटे आइकॉन्स है उसका कलर चेंज हो गया है, ये देखिए, ठीक है, दिख रहा है आपको। ये देखिए स्टार्ट बटन का भी कलर चेंज हो गया है, ओके। तो इस प्रकार से हम ऐप्स और ये हमारे विंडो का जो छोटे आइकॉन्स है उसको चेंज कर सकते हैं, बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं, लाइट को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। ये सारे काम हम हाई कॉन्ट्रास्ट सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ से आपको लाइट का भी ऑप्शन आएगा। तो मैंने हाई कॉन्ट्रास्ट को ऑफ किया है, ऑन करेंगे तो लाइटिंग मेरी और बढ़ जाएगी। तो मेरे आँख में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इसलिए मैं इसको ऑन नहीं करूँगा, लेकिन आप यहाँ से सेटिंग को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ओके, चलिए।
ये मैंने पहले ही आपको बता दिया, rolling down the options you will find other option like cursor option. Cursor option हमको मिला था कर्सर को मोटा करने के लिए, ये हमको ऑप्शन मिलता है, ठीक है। Make the mouse easier to use, make the mouse easier to use भी ऑप्शन हम देख लेते हैं। इसमें हमारा एक ऑप्शन आता है, देखिए make the computer easier to use. इसके बाद एक ऑप्शन आता है make the mouse easier to use, इस पर हम क्लिक करेंगे तो देखिए जो हमारा रेगुलर जो कर्सर दिखता है वो वाइट का दिखता है, यहाँ पर दिख रहा है आपको। अगर हम इसको बड़ा करना चाहते हैं, large white, extra large white, regular black, large black, extra large black, ठीक है, रेगुलर इन्वर्टिंग, लार्ज इन्वर्टिंग या लार्ज एक्स्ट्रा लार्ज इन्वर्टिंग। तो अगर आपको कलर ब्लाइंड, ब्लाइंडनेस है, आपको वाइट चीज़ें नहीं दिखती है तो आप ब्लैक कर सकते हैं। अगर आपको ब्लैक कलर ब्लाइंडेड ब्लैक का है तो आप वाइट कर सकते हैं। अगर दोनों ब्लाइंडनेस है तो आप दोनों कलर का कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप सेटिंग को चेंज कर सकते हैं और यहाँ पर कर देंगे टर्न ऑन माउस की, control the mouse key with keyboard. अगर आप चाहते हैं कि आपका जो माउस कर्सर है माउस से ना चलकर कीबोर्ड से चले, ठीक है, ये भी आप कर सकते हैं। कीबोर्ड से भी आप माउस कर्सर को मूव कर सकते हैं, ये भी ऑप्शन हमारे computer में है। जो व्यक्ति का उंगली सही से काम नहीं कर रहा है, वो माउस को सही से ग्रिप नहीं कर पा रहा है, पकड़ नहीं पा रहा है, वो कीबोर्ड से ही माउस कर्सर को मूव कर सकता है। यहाँ से हम टर्न ऑन माउस की कर देंगे तो हमारा माउस कर्सर कीबोर्ड से चलने लगेगा, ठीक है। इसके बाद देखते हैं क्या ऑप्शन है, activate a window by hovering over it with the mouse, prevent window from being automatically arrange when when move at the edge of screen. तो ये दो ऑप्शन आपके आ रहे हैं कि हम एक विंडो को एक्टिवेट करेंगे जिससे आपका क्या होगा, माउस आपका हमेशा सामने दिखाई देगा। होविंग, एक मिनट में देख लेता हूँ होविंग का मतलब क्या होता है। वन होविंग मीन्स मंडराना, होविंग का मतलब होता है मंडराना, ठीक है। तो वो आपका माउस क्या करेगा, हिलता रहेगा, ब्लिंकिंग करता रहेगा, ठीक है, कांपता रहेगा, जैसे उसको करंट मार दिया है वैसा आपको दिखाई देगा। अगर ये आप करते हैं तो जब भी आपका mouse cursor when move to the edge of the screen prevent window from being automatically arrange, जब आप माउस कर्सर को कोने में ले जाएंगे तो क्या होगा, आपका स्क्रीन जो होता है ऑटोमेटिकली बड़ा हो जाता है। तो वो चीज़ों को हटाने के लिए आप ये है मोड सेटिंग में भी आप जा सकते हैं।
तो ये ऑप्शन है हमारा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। माउस की हम लोगों ने पढ़ ही लिया, टर्न ऑन माउस की कर देंगे तो हम कीबोर्ड से यूज कर सकते हैं। अब आते हैं make the keyboard easier to use. Next हमारा है make the keyboard easier to use. तो फिर से हम जाते हैं कंट्रोल पैनल में और यहाँ से बैक हो जाते हैं और make the computer easier to use यहाँ पर ये ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं, देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। Using this option you can adjust the following setting of the keyboard. तो make the easier keyboard easier to use में आप कुछ ऑप्शन दिए हैं उसको आप ऑन कर सकते हैं। तो फर्स्ट है sticky key. Okay, what is happening? Okay, sticky key क्या होता है? Sticky key allow you to press and release a modifier key like shift, control, alt और window key and keep it active until another key is press. तो स्टिकी की के अंदर आपको शिफ्ट, कंट्रोल, अल्ट और विंडो की ये चारों की आते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि जब कभी हमको शॉर्टकट की यूज करते हैं तो हमको जनरली हम दो की को मिलाकर शॉर्टकट की का यूज करते हैं, जिसमें ज़्यादातर शिफ्ट, कंट्रोल, अल्ट और विंडो का यूज करते हैं। इन चारों को यूज करके आप शॉर्टकट की का यूज करते हैं। जैसे कि हमको अपने विंडो पर, वर्ड पर सभी कैरेक्टर को, सभी टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है तो हम क्या दबाएंगे, कंट्रोल ए। तो ये दो की का यूज हो रहा है, तो हमको दोनों एक साथ दबाना होता है। तो लेकिन क्या हो सकता है कभी कि आ, आपका फिंगर जो है वो फिंगर आपका सही से काम नहीं कर रहा है, आ, आपको डिफ़िकल्टी आ रही है पूरे फिंगर को यूज करने में। तो ये ऑप्शन क्या करेगा, जब आप स्टिकी की ऑप्शन इनेबल कर देंगे तो आपको ये चारों की एक बार प्रेस करेंगे तो वो क्या कर देगा, उसको लॉक कर देगा। और वो तब तक लॉक होगा जब तक उसके कॉम्बिनेशन का आप शॉर्टकट की बटन नहीं दबाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप शॉर्टकट की में एक साथ ना दबाकर आप बारी बारी से भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन होता है स्टिकी की। स्टिकी की को कैसे ऑन करेंगे, तो इसके लिए हम टिक करेंगे turn on sticky key and check, check box under make it easier to type, then click apply okay. तो चलिए देखते हैं कंट्रोल पैनल में जाकर।
वेर is, देखिए यहाँ पर है make is easier to type. इसमें हम क्या कर देंगे, टर्न ऑन कर देंगे स्टिकी की, तो क्या हो जाएगा कि जब भी हम शॉर्टकट की दबाना होगा तो हमको एक साथ प्रेस ना कर कर हम बारी बारी से भी दो बटन को यूज कर सकते हैं। ओके, चलिए माउस की, तो माउस की this accessibility feature is for people who, चलिए इसको तो हम लोगों ने पहले पढ़ लिया। Page number 79, where is page number 79? Scan करने, करने में थोड़ी प्रॉब्लम हो गई है, पेज ऊपर नीचे हो गया है। तो पेज नंबर 79 पहले मैंने देख लिया, पेज नंबर 79 देख लिया। अब आते हैं पेज नंबर 80 पर, ठीक है, पेज नंबर 80 पर, 82, और ये रहा हमारा 81, और ये रहा हमारा 80, ठीक है। अच्छा, इसमें एक और ऑप्शन आपका था 79 पर, पहले हम उसको देख लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। स्टिकी की तो हो ही गया। 79, 80 page, 79 page, wait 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 wait. चलिए मैं आपको और लिए बता दे रहा हूँ कि इसमें एक और ऑप्शन आता है स्टिकी की के बाद आपका टोगल की का, ठीक है। टोगल की में क्या होता है, the toggle key has been provide to provide for people with impaired vision. It means कि टोगल की जो, अ, जिसको देखने में प्रॉब्लम हो रही है, ये टोगल की इसके उसके लिए यूज होता है। On in enabling this key, one will hear a tone while pressing the caps lock, num lock और स्क्रॉल लॉक की की। तो जब भी आप टोगल की ऑन कर लेंगे, तो जब, अ, आप कैप्स लॉक ऑन करेंगे या फिर नम लॉक ऑन करेंगे या स्क्रॉल लॉक ऑन करेंगे तो आपको एक बीप का साउंड सुनाई देगा, ठीक है। तो ये उन लोगों के लिए है जो, अ, जिनको विजन में प्रॉब्लम होती है। ओके, तो हम लोग देख लेंगे कि टो टोगल की ऑप्शन हमारा कहाँ से आता है। तो चलिए चलते हैं, हम लोग चलते हैं सेटिंग में, कंट्रोल पैनल में, और यहाँ पर देखेंगे तो टोगल की ऑप्शन आता है। ठीक आपके स्टिकी की के नीचे टोगल की आता है। तो hearing a tone when you press caps lock, num lock और स्क्रॉल लॉक, ये तीनों की जब दबाएंगे तो आपका क्या होगा, एक बीप की साउंड आवाज़ आएगी। ठीक है, ओके, तो मेरा टिक है। अब चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है, टोगल की के बाद हमारा है साउंड सैनिटरी। ठीक है, तो sound sanctuary create visual warning sign such a blinking title bar whenever the computer generate a sound. तो मान लीजिए किसी को सुनने में प्रॉब्लम है, ठीक है, तो उसके लिए क्या, उसके लिए ऑप्शन है साउंड सैनिटरी। तो वो आपका बीप साउंड नहीं कर कर जो आप टोगल की में ऑन करते थे तो वो तीनों की ऑन करने पर आपको बीप का साउंड सुनाई देता है। वहाँ पर आपको साउंड ना सुनाकर आपको साइन देगा, वार्निंग साइन देगा। तो किस प्रकार का वार्निंग साइन देगा, ब्लिंकिंग टाइटल बार। आपका टाइटल बार जो है, टाइटल बार आपका सबसे ऊपर होता है, पता है ना आपको। टाइटल बार आपका क्या करेगा, ब्लिंक करने लगेगा। ओके, तो इसको इनेबल करने के लिए हम क्या करेंगे, enable to enable sound sanctuary you have to click on second sound sanctuary box under as visual clues instead, uh, instead of sound and then click off okay. चलिए तो हम देखते हैं, हम ये विंडो आपको यूज, uh, और विजुअल अल्टरनेट फॉर साउंड में क्लिक करेंगे सेटिंग में जाकर। चलिए देखते हैं, बैक हम लोग चले जाते हैं। बैक जाने के बाद देखिए यहाँ पर है यूज टेस्ट और विजुअल अल्टरनेटिव फॉर साउंड, इस पर क्लिक करेंगे। When you select this tool, they will automatically start each time you sign in. Use visual clues instead of sign, uh, sound. तो साउंड के आधार पर आपको क्लू मिलेगा। ठीक है, तो हम यहाँ से इसको टर्न ऑन कर देंगे। तो जब भी हम <clears throat> वो ऑप्शन यानी कि नम लॉक या फिर कैप्स लॉक ये ऑन करेंगे तो क्या होगा, आपका टाइटल बार ब्लिंक करेगा। ठीक है, यहाँ से हम अप्लाई करेंगे इसको, अप्लाई कर दिए। चलिए नम लॉक ऑन करते हैं।
अभी माइक लगने की वजह से आपको ब्लिंकिंग नहीं शो कर पा रहा है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन हम लोग देखेंगे। Okay, flash active caption bar. ये तो फिर से मैं सेटिंग में जाता हूँ और यहाँ पर क्लिक करता हूँ। फ्लैश एक्टिव कैप्शन बार हमारा चूज है, तो इस प्रकार से हम इसकी सेटिंग करेंगे, ठीक है। फ्लैश एक्टिव विंडो पर हम अप्लाई करके देखते हैं क्या होता है। ओके, फिर उसके बाद हम करते हैं num lock on. Okay, next option पर चलते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन हमारा क्या है, नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन हमारा, चलिए आपका बस यही तक था पार्ट वन। पार्ट वन में आपको Accessibility ऑप्शन के बारे में पढ़ना था, तो हम लोगों ने क्या पढ़ा, एक समरी देख लेते हैं। समरी में आपका दिया है computer Accessibility ऑप्शन के बारे में हम लोग ने पढ़ा, स्टिकी की, टोगल की की हेल्प से क्या कर सकते हैं, माउस की का अगर कोई डिफ़िकल्ट है तो माउस की का हम कीबोर्ड से कैसे चला सकते हैं, ठीक है। Accessibility ऑप्शन पर हम कैसे पहुंचेंगे, ठीक है। ये सारे ऑप्शन में हमने फर्स्ट टॉपिक में पढ़ा, ठीक है। चलिए अब सेकंड टॉपिक पर सेकंड टॉपिक पर चलते हैं, लेकिन सेकंड टॉपिक के लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो see you in next video.